गुड मॉर्डिं बच्चों, आज का चेप्टर है कि संगीत साधना से लाव, लाव मतलब होता है फायदा, वास्तों में संगीत से तो अंगिनत लाव है, उसका कुल पार नहीं है, हमारा जीवन ही संगीत में है, तो सबसे पहले हैं जानना है कि संगीत से फायदे मुख्य कौ सामाजी, समाज में सब लोग हमको अस्थान देते हैं, शारीरी हम अभ्यास करते हैं, हमारा सरी स्वस्तर रहता है, फेफणों का एकसर साइज हो जाता है, मानसीक, आध्यात्मिक, दाहीक, भावतिक, भावतिक मतलब चारों तरफ, इस तरह से हर प्रकार का फायदा हमारे सं संगीत के बिना हमारा जीवन उस प्रकार से अधूरा होता है, जैसे मान लोग खुब अच्छा ममी ने खाना बनाया हो, खुब बढ़ियां बना हो, और उसमें नमक ही नहीं हो, तो कैसा लगेगा, उसी तरह से हमारे जीवन में सब कुछ हो, लेकिन इंटर्टेन्मेंट नह करके आता है, ठका हुआ देन घर का आता है, और जब घर में बैठता है, तो क्या होता है, क्या करता है, आपने मन पसंद का कोई सौंग चला लेता है, कोई घाना चला लेता है, और चलाते ही, संगीत लहरी को सुनकर अपना इंटम सारी ठकान दूर कर लेता है, मस्त हो जाता कभी-कभी आपने भी दिखा होगा, कि जब आप रास्ता से चलते, चलते, कहीं घुंते आते हैं ठके रहते हैं, लेकिन रास्ते में एा घर पर आपका कोई ils फेबरेट सॉंग बजने लगे या घर पर आके बजने में लगे, तो चाहिए कितना भी ठके होते हैं, आप क्या करत जूम जूम कर उसके साथ मस्ती करने लगते हैं, और कभी-कभी तो कुछ बच्चे डांस भी लगते हैं करने, तो इस तरह से संगीत से बहुत सारे फायदे हैं, हमारा शरीर, तन, मन, सबस्वस्थ रहता है, कभी हम डिप्रेस नहीं हो सकते हैं, दिमाग का एक्सरसाइज होता है, जब हम बहुत ठक जाएं पढ़ाई करके, कोई काम करके, तो म्यूजिक सुन कर देखिए, आप एकदम स्वस्थ और स्वतंत्र होंगे, फ्री होंगे, आईए, आपके लिए एक छोटा सा सौंग है, जो आप गाएंगे मेरे साथ, और इसको कौपी में पूरा पार्ट ल देखता है आसमा, तुम समय की रेत पल, छोड़ते चलो निशा, देख भी तुमें जमी, देखता है आसमा, लिखते चलो नोजवा, नितनाई कहानिया, तुम मिता दूपरों से जुल्म की निशानिया, कल की तुम मिसाल हूं, सब सदे मिसाल हूं, तिनके तिनके को बना दो जिन्दगी का आशियां तुम समय की रेत पर छोड़ते चलो निशां देखते तुमें जमी देखता है आसमा अगला आत्रा है मस्तियों में जूम कर आसमा को चूम कर मित नहीं उमंग से बढ़ते चलो जूम कर कल की तुम मिसाल हो सबसे बें निशाल हो तिनके तिनके को बना तो जिन्दगी का आशियां तुम समय की रेत पर छोड़ते चलो निशां देखता है आसमा इस तरह से आप इस गाने को त्यार करेंगे और जूम जूम के गाएंगे खुब मस्ती में और पेरेंट्स को सुनाएंगे सारा चैप्टर आप कॉपी में लिखेंगे और लिख कर त्यार करेंगे आज का चैप्टर यहीं समाप्त होता है अगले वीक के लिए अगला थैंक झाल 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 झाल